हेलो एवरीवन, मैं भोला आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करता हूं। आ गया फिर से एक मज़ेदार वीडियो लेकर के आपके लिए। आने वाला है वीडियो में आपको बहुत बहुत मज़ा आने वाला है। बट लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो और चलो वीडियो देखते हैं। भोला कहाँ हो? भोला भोला जल्दी बाहर आओ, भोला जल्दी आना भोला। ये भोला मेरी सुन क्यों नहीं रहा है? कहाँ गया भोला? ये भोला कोई उत्तर क्यों नहीं दे रहा है? चलो मैं ही देखता हूँ ये भोला है कहाँ, इसके कमरे में जाता हूँ। भोला, अरे तू रो क्यों रहा है? अरे भैया आप आप यहाँ क्या कर रहे हो मेरे कमरे में? अरे मैं कब से तुम्हें आवाज़ लगा रहा था भोला बाहर से, लेकिन तुमने मेरी आवाज़ ही नहीं सुनी, इसलिए मैं देखने आया कि तुम कमरे में हो या नहीं हो। सबसे पहले तो रोना बंद करो और मुझे ये बताओ कि तुम रो क्यों रहे हो, क्या हुआ तुम्हें? अरे भैया क्या बताऊं, आज तो स्कूल में मेरी बहुत बेइज्जती हुई। वो टीचर ने मुझे बहुत पनिशमेंट भी दी और सबके बच्चों के सामने, सबके सामने डांटा भी सही। लड़कियां तो राक्षस की तरह हंस रही थी दांत दिखा दिखा कर। अरे भाई पहले ये तो बता कि हुआ क्या स्कूल में, क्यों हंस रहे थे सभी तेरे ऊपर? नहीं नहीं भैया मुझसे मत पूछो, मुझे फिर से वो सारी बातें याद आ जाएगी। सभी बच्चों ने मेरा स्कूल में बहुत मजाक उड़ाया क्लास के अंदर। क्यों का तो नाचने का मन हो रहा था जब मेरी बेइज्जती हो रही थी वहाँ पर। अ, इतना गुस्सा आ रहा है ना गुनगुन पे, टीना पे और वो पप्पी पे, बस की बहुत पीटूं उनको जा करके। सबसे ज़्यादा उन तीनों लड़कियों ने ही चिढ़ाया है मुझे स्कूल के अंदर, क्लास के अंदर। भैया आप जानते हो। छोटे पहले तो तू रोना बंद कर, रो रो कर तूने मेरा दिमाग ख़राब कर दिया है। अब फटाफट ये बता कि तुझे हुआ क्या है, क्या हुआ था क्लास में, अभी तक तूने ये कुछ भी नहीं बताया है मुझे, जल्दी बता। ठीक है भैया बताता हूँ स्कूल में क्या हुआ, देखो फ्लैशबैक में चलते हैं। अरे आज मेरा इतना सर दर्द क्यों हो रहा है यार, मुझे तो सुनाई भी कम दे रहा है, पता नहीं क्या हो रहा है आज मेरे साथ। आज तो दिन ही ख़राब है मेरा। मैं आई कम इन सर, मैं अंदर आ सकता हूँ? चिल्लाओ मत, मुझे परेशान मत करो, जाओ और जाकर अपनी सीट पर बैठ जाओ। सर मैं पीछे की सीट पर बैठ जाऊं? अरे भाई जहाँ बैठना है वहाँ बैठ जा, क्यों मेरा दिमाग खराब कर रहा है भोला, जल्दी बैठ।
अरे चुपचाप पीछे की सीट पे बैठ जाता हूँ। <laughs> तू बैठ बेटा, आज तेरी खैर नहीं है। जल्दी आगे की सीट पे बैठ, पीछे नहीं बैठना है। बच्चों आज समय आ गया है, आज मैं आपसे पूछने वाला हूँ introduction, जो कि हमने दो दिन पहले पढ़ा था, ठीक है। आज आप लोगों में से कौन बताएगा introduction, मैं देखता हूँ सबसे पहले। हम्म, किससे पूछूं, किससे पूछूं, किससे पूछूं। ये भोला मुझे बहुत परेशान करता है, मुझसे बहुत क्वेश्चन पूछता है। चलो आज इसी से पूछा जाता है कि introduction कैसे देते हैं। भोला तुम खड़े हो जाओ, तुम बताओगे पूरी क्लास को introduction कैसे देते हैं। अरे यस, हम्म, अब भोला आएगा, भोला कैसे बताएगा, भोला मार खाएगा, भोला मुर्गा बनेगा। बेटा भोला तू तो गया आज, आज तो सर तेरी क्लास लेने वाले हैं, बचना पड़ेगा आज तो कैसे ना कैसे। बेटा भोला खड़े हो जाओ। अरे क्या बोलूं, क्या बोलूं, my my name my name is is Bhola. Bhola ऐसे कैसे अटक रहे हो, एकदम मक्खन जैसे बोलो, मक्खन जैसे। हम्म, कैसे उतारूं सर को बाटली में? सर हिंदी में बोल दूं? हम्म, नहीं, English में ही बोलना पड़ेगा। मैंने English में लिखवाया था, English में ही सुनूंगा मैं। English में बोलो फटाफट। सर सर English में तो नहीं आता सर, सर हिंदी में बता दूं। सर एक्चुअली क्या हुआ था कि मैं पढ़ नहीं पाया था सर, सर कुछ तो करो हेल्प सर। दो दिन पहले पूरी क्लास को बोले थे कि अपना introduction learn करके आना, मैं पूछूंगा। फिर तुम अब कैसे बहाना बना सकते हो भोला, तुम्हें तो पनिशमेंट मिलनी चाहिए। <laughs> इतने जोर से मारा सर, इतने जोर से कोई थप्पड़ मारता है क्या? <laughs> बेटा आज ही तो मौका मिला है तुझे पीटने का, कैसे छोड़ सकता हूँ, अभी तो दो तीन और मारूंगा, ये ले। अब लेगा पंगा मुझसे, कैसी रही? <laughs> जा निकल जा यहाँ से क्लास से बाहर, मुर्गा बन जा और कल सीख के आना अपने अंकल से, अपने पापा से, जिससे सीख के आना सीख के आना कल, वरना बहुत पीटूंगा कल भी। <laughs> मैं सीख के आऊंगा सर, मैं अपने भाई से सीख के आऊंगा, मैं अपने भाई से सीख के आऊंगा, मैं कल सुनाऊंगा आपको। <laughs> मारा मुझे, <laughs> इतना कोई मारता है क्या दो तीन थप्पड़? ये था भैया मेरा फ्लैशबैक। अब तो पता चल गया होगा आपको कि मुझे क्यों मार पड़ी। <laughs> क्या फ्लैशबैक था यार।
हाँ हंस लो हंस लो, खुद को पढ़ती तो पता चलता। हंस लो मेरे ऊपर, हंस लो और जोर से हंसो, राक्षस जैसे हंसो। भैया एक बात बोलूं, आप मुझे introduction सिखा दो ना, वरना कल वो टीचर मुझे फिर पीटेंगे, फिर मारेंगे मुझे, और फिर वो हीरामणि और वो बसकन्या फिर हंसेगी मेरे ऊपर बहुत जोर जोर से। बस इतनी सी बात, ये काम अगर तू मुझे कल ही बोल देता तो तुझे थप्पड़ तो नहीं खाने पड़ते। अब रोना बंद कर और चल मेरे साथ, मैं तुझे introduction सिखाता हूँ और कल सबसे अच्छा introduction बोलेगा तू। अब देख, अपना introduction बोलने के लिए सबसे पहले तो मैनर्स में खड़ा होना पड़ता है, ठीक है? और उसके बाद मैं जो जो स्टेप तुझे बताता जाऊँ उसे फॉलो करते जाना, ठीक है भैया? जैसा आप बोलोगे मैं वैसा ही करूँगा, ठीक है? चल शुरू करते हैं। सबसे पहला पॉइंट, <coughs> चलो गला ठीक हो गया, अब चल करते शुरू। सबसे पहला पॉइंट, तुम्हें अपना नाम बताना है। कैसे बताओगे? मेरे पीछे बोलना, my name is Bhola. My name is Bhola. ऐसे नहीं बोलने का रे, खड़े हो जा और मेरे साथ बोल, ऐसे बैठे बैठे सीखने का नहीं। ये लो भैया मैं खड़ा हो गया। चलो आपका जो पहला पॉइंट है बोलता हूँ, है ना, माय नेम इज भोला। अरे वाह भोला वाह, सीख गया तू तो। चल दूसरा पॉइंट बोल। अब इस दूसरे पॉइंट में हमें पापा का नाम बताना है, तो बोलो my father's name is mister Manglesh. My father's name is mister Manglesh, ठीक है? ये हुई ना बात मेरे भाई। अब वो टीचर तुझे कभी नहीं डांटेगा और स्कूल में तेरी कभी पिटाई नहीं होगी। चल अब तीसरा पॉइंट बोलते हैं ना। अब इस तीसरे पॉइंट में हमें मम्मी का नाम बताना है, तो कैसे बोलेंगे? My mother's name is Mrs Seema Devi. My mother's name is Mrs Seema Devi. फू, हम्म, कितनी गंदी बदबू आती तेरे मुंह से, आज ब्रश नहीं किया क्या तूने? भोला, इस पॉइंट में मैं तुम्हें बताने वाला हूँ कि हम कौन सी क्लास में पढ़ते हैं और कौन से स्कूल में पढ़ते हैं, ठीक है? अब कैसे बोलोगे? बोलना है I study in class eighth in Saraswati Bal Vidya Mandir. तो इसमें आपकी क्लास का नाम भी आ गया और आपके स्कूल का नाम भी आ गया। अब बोलो कैसे बोलोगे? वाह भैया, मतलब एक तीर से दो शिकार। चलो मैं बोलता हूँ, I study in class eighth in Saraswati Bal Vidya Mandir. सही बोला ना भैया? अरे मेरे भाई बहुत करेक्ट जा रहा है तू, बहुत जल्दी सीख जाएगा, क्लास में अव्वल आएगा, देख लेना भले ही। इस पॉइंट में हमें ये बोलना पड़ता है कि हम कहाँ रहते हैं, तो हमें बोलना है I live in Chandan Nagar, ठीक है? बोलो I live in Chandan Nagar. भैया एक छोटा सा डाउट है मेरा। हाँ पूछ, क्या डाउट है, जल्दी पूछ। भैया हम किसी जगह से पहले इन का यूज़ क्यों करते हैं, एट का यूज़ क्यों नहीं करते? मैंने देखा कहीं पर जैसे आई लिव इन भोपाल भी होता है और I live at Mahesh Nagar भी होता है, ऐसा क्यों? अरे मुझे प्राउड है तेरे ऊपर, क्या क्वेश्चन पूछा है तूने, मैं बताता हूँ तुझे। देख, अगर छोटी जगह है जैसे कोई कॉलोनी या छोटा गांव, तो हम उस गांव के नाम से पहले लगाते हैं एट, जैसे I live at Mahesh Nagar. लेकिन कोई बड़ी सिटी है तो उस बड़ी सिटी के लिए हम यूज़ करते हैं किसका, इन का, I live in Bhopal. समझ गए अब? भैया थोड़ा जल्दी कर लो ना, वो डीएनए का समय हो रहा है, उसमें आज बताने वाले हैं कि रसोड़े में कौन था, मुझे वो देखना है, बहुत ट्रेंडिंग पे चल रहा है वो रसोड़े में कौन था, रसोड़े में कौन था, मुझे आज पता चल जाएगा। भैया थोड़ा जल्दी करते हैं ना। हाँ हाँ मैं जल्दी ख़त्म कर रहा हूँ। अब बताना है अपनी एज, कैसे बताओगे? दो तरीके से बताते हैं, जैसे तुम 18 साल के हो तो I am 18 भी बोल सकते हैं और I am 18 years old भी बोल सकते हैं, है ना। तो तुम्हें I am 18 बोल देना है, I am 18 years old, ये भी ठीक है ना भैया? या I am 18, दोनों ही बोल दूंगा मैं तो। मुझे इरिटेट मत कर, दोनों नहीं बोलना है, एक बोलना है बस। या तो I am 18 या I am 18 years old, दोनों बोलेगा तो पागल समझेंगे सब तुझे। ठीक है, मैं बस I am 18 ही बोल दूंगा, ठीक है, नाराज़ मत होइए आप, गुस्सा मत होइए। तो ये था भोला तुम्हारा introduction. बेसिक introduction में इतना ही होता है, नाम, मम्मी पापा का नाम, अपनी एज और कहाँ पढ़ते हैं, कहाँ रहते हैं, ठीक है, यही बेसिक होता है। इसके बाद में क्या बताना है वो सामने वाला खुद पूछेगा तुमसे कि वो और क्या जानना चाहता है तुम्हारे बारे में। इतना introduction तुम्हारे लिए सफिशियंट है। ओ भैया thank you so much, आपने मेरी बहुत हेल्प कर दी। भैया अगर तुम बोलो तो मैं टीवी देखने चले जाऊँ, मेरा डीएनए आ गया है, मुझे देखना रसोड़े में कौन था। हाँ भाई मैं भी थक चुका हूँ अब, तू जा और देख रसोड़े में कौन था, और मुझे भी बता देना। बच्चे भी, बच्चों ने मुझसे पूछ पूछ के मुझे परेशान कर दिया क्लास के अंदर, पूछते रहते हैं कि सर आपको पता है कि रसोड़े में कौन था। Thank you भैया, thank you very much. भाई लोग मैं तो सीख गया हूँ कि introduction कैसे देते हैं, अब मैं तो मार खाने वाला नहीं हूँ, और मुझे लगता है कि आपने भी इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखा है। तो फटाफट फटाफट चैनल को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। भोला मिलूंगा किसी अदर वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, बाय बाय।